तो next topic है वो है superposition of waves देखो superposition of waves का मतलब यह होता है 2 या 2 से जादा waves का मिलना और एक नई wave का बनना ऐसा भी हो जाता है, 2 waves मिलके एक नई wave बना देती है लेकिन यह कैसे हो सकता है, 2 waves है, 3 waves है, नई wave कैसे बन गई इसको discuss बाद में करेंगे, इससे पहले जो start करना है वो है wave function देखो wave function क्या होता है, बहुत ही simple सी एक बात मैं आपसे पूछता हूँ कि waves के अंदर, सबसे पहली चीज यह बताएं कि कोई भी अगर wave generate होती है जैसे आप एक रसी के अंदर wave बना रहे है तो रसी को ऊपर नीचे मुव कर दें तो wave generate हो गई आप पानी के अंदर गर आपको पत्थर पैंकना पड़ेगा, wave propagation होगी या आप कोई भी जो भी जैसी भी बनाना चाहते है वैसे आपको सूर्स लेना पड़ेगा मैं बहुत ही simple सा example लेने वाला हूँ, plane progressive wave का अरसी के अंदर best है, अरसी दिखती ही आप imagine कर सकते हो कि wave मैंने कैसे generate की, सबसे easy part यह है तो imagine करो कि आपके पास एक wave है, यह मालनों string है और यहां से आप wave को generate करने वाले है, wave का यह जो रसी का पहला particle है, इसको आप पकड़ेंगे, अब कैसे move करवाएंगे, एक, दो, तीन और चार, कोई कहता जी मैं तो ऐसे करवाता ही नहीं, मैं तो ऐसे करवाँगा, एक और दो बस, तो अगर वो ऊपर नीचे करता है, तो उसकी wave pulse ऐसी generate होगी, लेकिन अगर वो पूरा periodic motion करता है, means, एक, दो, तीन और चार, फिर उसका crest के साथ truff भी त्यार हो जाएगा, clear है, पर माल लो एक मिनिट के लिए, किसी ने ऐसे generate किया, और किसी ने ऐसे generate किया, यहां से start होक एक उपर जाएगा, फिर नीचे आएगा, फिर नीचे आएगा, और फिर उपर आएगा, तो उसकी wave pulse ऐसी generate होगी, अगर वो इस हिस्से को बार बार उपर नीचे करता रहेगा, तो wave pulses generate होती रहेगी, आगे बढ़ती रहेगी, लेकिन अगर वो एक बर करके छोड़ देगा, फिर ये wave pulse आगे travel करती जाएगी, और जैसे आगे जाएगी, पीछे का हिस्सा rest पर आजाएगा, जैसे इसने generate की, अगर मालो ये wave pulse generate होई, तो ये हिस्सा आगे जाएगा, फिर ये यहाँ आएगा, फिर ये यहाँ आएगा, और ऐसे चलता जाएगा, multiple बार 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 त यह श्मिक्र यह ऐखी त्याय यह ऐख करने वाला हूं.. यह अब यह करते.. अब यह विछायी मेन वह ज। जाया रही और जलिए कर जब यह वर पालऴ जाया हूं.. आज में नेकर नहीं। में तो में फोढ़ное दख़ जाय यह तो कोई particle पी, तो किसी ने गा, sir, पी particle रास्ते में आएगा, तो क्या होगा उसके साथ, जैसी ये wave pulse इसके अंदर enter करेगी, पी particle नहीं जाएगा, right और left जाएगा, कि ऊपर नीचे जाएगा, वेव के साथ चल पड़ेगा, नहीं, रस्ती थुना चल पड़ेगी, पी पार्टिकल में जैसी वेपल्स आएगी। उपर नीचे नीचे उपर जो बहिएवियर फर्स्ट पार्टिकल पाथ वही बहिएवियर पीका होगा। लेकिन थोड़ा लेट होगा। वेपल्स उसमें आने में टाइम लगाएगी तो यहां तक क्लियर है। तो उसके बाद ज नीचे नीचे ऊपर बात कर तो फिर रेस्ट भी आ जाएगा, तो हर पार्टिकल के बारी आएगी, ऊपर नीचे नीचे ऊपर करता रहेगा, क्या पॉइंट क्लियर है? इसका मम नहीं ले रहें, तो एगर मैक्समम अंप्लिट्वीड इसका 1 मे रहें तो इन पार्टिकल को भी 1 मे रही मेटर ही ऊपर जाना है, एप क्या बता सकते हो कि किसी पार्टिकल की डिस्प्लेस्मेटवाय कितनी है, मैंने का वाई मतलब वोगर देखो आप कहा रहे हो कोई मालनो पी पार्टिकल है पी पार्टिकल उपर गया होगा वन मीटर नीचे आया होगा फिर नीचे फिर उपर नेगा हाँ ठीक क्या आप ये बता सकते हो कि जब ये वेपल्स इसमें आई उस वक्त मालनो टाइम 15 सेकेंड था 15 सेकेंड पे ये पी पार्टिकल कहां पे पाया जाएगा यहीं पे पाया जाएगा टॉप पे होगा बॉटम पे होगा या बीच में कहीं पे होगा ये बताओ कि किसी भी इंस्टेंट पर इसकी वाई की क्या वैल्यू होगी कुछ तो होगी कि कॉंटेंस ली ये पार्टिकल ऊपर नीचे ऊपर नीचे मूव कर रहे हैं चलो आप एक वैपल्स छोड़ो मालो अपने मल्टिपल वैपल्स से जनरेट कर दी है चलती जा रही है अब P-Particle हर वक्त ऊपर नीचे मूव कर रहा होगा क्योंकि मल्टिपल है पीछे से वैप पल्स आई जा रही है तो P-Particle या जो भी Q-Particle है उसकी मुव्मेंट हर वक्त होती जा रही है ऊपर नीचे तो वो कहते हैं कि मानलो आप बता सकते हो T is equal to 15 Second के उपर Q particle रास्ते में कहा होगा 0.1 meter पे 0.2 meter पे 1 meter पे 0.5 meter पे नीचे उपर exact location बताना उसकी y की क्या होगी ठीक तो मैंने का ठीक है यार अगर y पूछ रहे हो तो मेरे को एन एक formula बनाना पढ़ेगा तो मेरे को एक formula बनाना पढ़ेगा जिसमें मैं किसी भी particle की y की value को निकास रहता हूँ क्या यह point clear है यहां तक तो किसी भी particle की मैं y की value निकाल दूँ लेकिन problem यह है कि y की value हर वक्त अपनी value को क्या कर रही है change, y तो continuously क्या हो रहा है change हो रहा है क्या यह point clear है तो y की value change हो रही है लेकिन एक बात पक्की है, y, बताने के लिए, मुझे एक y का formula बनाना है, कि किसी भी particle के लिए आप किसी भी समय पे अगर y निकाल सको, मैं यह formula देने जा रहा हूँ आपको, तो y की जो value है, किस पे depend करेगी, time पे, photo किस time पे खिची गई, किस instant पर y निकालना चाते हो, तो y किस पे dependent है, time पे, कि time t is equal to one second पे देखना चाते हो, दो second पे, एक घंटे बाद, दस घंटे बाद, कब देखना चाते हो, कि particle जो P या Q है, वो कहां पे होगा, लेकिन आपको समय तो बताना पड़ेगा, कि किस समय पे, तो y किस पे dependent होगा, time पे, क्या ये बाद सम्झ में हा रही है, फिर दूसरा, जब P particle माल लो 1.1 meter पे है, तो Q particle क्या अपना 0.5 meter पे हो, हर पार्टकल अपनी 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 अलग अलग positions पे होगा, symmetry में थोड़ी ना सारे पार्टकल जा रहे, रस्ती है तो नो move कर रही है, और ऐसे move करते है, फिर तो सारे एक एक जासे थे, रस्ती तो ऊपर नीचे, ऊपर नीचे move कर रही है, तो कोई particle उपर हो सकता है और कोई particle उसी instant पर नीचे भी हो सकता है तो यानि कि y की value हर particle के लिए different है हर particle को कैसे define करते हैं इस mean position से इस particle की location कैंग है x तो अलग-अलग x के particle पे अलग-अलग y की value आने वाली है तो यानि की y की value x पे तो depend करती करती है साथ में time पे डिपेंड करती है तो अब अगर आप मुझे यह पूछते हो कि sir please मुझे y बताना तो मैं दो चीज़ें पूछूँगा भाई किसका y बताऊं पी पार्टिकल का, q पार्टिकल का, s पार्टिकल का, t पार्टिकल का, point तो बता यानि की x पूछूँगा, x बता और दूसरा किस समय पे बताऊं कि आपको y तो बताऊं y तो हर समय पे अपने value को क्या कर रहा है change तो मुझे समय भी बताना पड़ेगा, तो मुझे t भी बताना पड़ेगा क्या मैं ये बोल सकता हूँ, y की value दो factor बे डिपेंडेंट है, x और t कोई doubt इसमें, math में इसको बूलते हैं, y is a function of x and t math वले समझते हैं, कि function medical वाले, function का मतलब y dependent है, x और t पे य का जो भी formula तियार होके आएगा, उसमें दो variable जरूर पाएजाएंगे, x और t इसका मतलब ये है, कोई doubt इसमें, तो wave function किसे बोलते हैं, functions, function का मतलब ऐसा formula, जो निकल के आएगा y का, involving x and t, which mathematically gives description of extended moving object, जो mathematically आपको y की value देवेगा, जो x और t पे dependent है, किसी भी wave pulse के लिए, उसको क्या बोलते हैं, wave function, तो अब हम क्या बनाने जा रहे हैं, किसी भी wave का wave function का मतलब किसी भी wave की equation, जब हम बोलते हैं, wave की equation, तो किसी भी particle की position, किसी भी time पे क्या होगी, ये बताने जा रहे हैं, कि y की value होगी क्या, जब मैं बोलता हूँ कि y की value क्या होगी, वो y किसका, y किसका निकाल रहा हूँ मैं, wave का, नहीं, किसी भी particle का y के है क्योंकि wave तो x में जा रही है और हम y किसमें ढूढ रहे है particle का particle उपर नीचे move करने है wave x में जा रही है तो जब मैं कहता हूँ y displacement निकालने जा रहा हूँ y की position निकालने जा रहा हूँ तो किसकी? particle की हूँ जब वेव उसमें से प्रॉपगेट कर रही है तो पार्टिकल किस position पे होगा यह हम निकालने जा रहे है इसे बोलते है वेव फंक्शन क्या यह पॉइंट क्लिर है यहां तक? ठीक, next step